नमस्कार, NEWS PLUS के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं डी आर गौतम। आज बात करेंगे भांग की। भांग को कौन नहीं जानता। भारत का शायद ही कोई ऐसा राज्य होगा जहां भांग का पौधा ना होता हो। पहाड़ों से लेकर के मैदानी इलाकों में हमें भांग का पौधा देखने को मिलता है और इस भांग पर सरकार की पूरी नजर भी है। हर साल सरकार Bhang ukhado abhyan पर करोड़ों रुपए फूंक देती है, किंतु भांग अगले साल फिर से उग जाती है या फिर उगाई जाती है। भांग के नुकसान से हम सभी परिचित है, किंतु आज हम बात करेंगे भांग के फायदे की। सरकार भी प्रयास कर रही है कि हिमाचल में bhang ki kheti को अनुमति मिले। आइए आपको बताते हैं कि भांग से हमें क्या-क्या फायदे होते हैं या हो सकते हैं। हम आपको बता दें कि एक हेक्टेयर भांग से 25 हेक्टेयर जंगल जितना ऑक्सीजन हमें मिलता है। भांग का पौधा जहां 4 महीने में ही ऑक्सीजन छोड़ना शुरू कर देता है, जबकि एक पेड़ 20 से 50 साल बाद ऑक्सीजन छोड़ने के काबिल बन जाता है। और साथ ही एक हेक्टेयर भांग से जितना कागज हमें मिल सकता है, उतना ही कागज प्राप्त करने के लिए हमें 4 हेक्टेयर जंगल का सफाया करना पड़ेगा। आपको बता दें कि पेड़ 3 बार रिसाइकलेबल पेपर बनाते हैं, जबकि भांग 8 बार रिसाइकलेबल पेपर बनाता है। मतलब भांग के पौधे से एक बार कागज बनने के बाद उसी कागज से 8 बार फिर से कागज बनाया जा सकता है। हेम्प पेपर सबसे अच्छा और सबसे टिकाऊ होता है। और साथ ही भांग के पौधे का विकिरण जाल है। भांग के पौधे हवा को भी शुद्ध करते हैं। भांग किनारे, रस्सियों, बैग, जूते, टोपी के उत्पादन के लिए एक आदर्श पौधा है। औषधीय गुणों की यदि बात की जाए तो भांग के बीज का प्रोटीन वैल्यू बहुत ज्यादा है और उससे निहित 2 फैटी एसिड प्रकृति में कहीं और नहीं मिलते। पूरे भारत में सबसे सस्ता उत्पादन सोयाबीन का माना जाता है, किंतु भांग का उत्पादन इससे भी सस्ता है, क्योंकि दुनिया में कहीं भी भांग का पैदा पैदा हो सकता है। इसे पानी की भी कोई खास जरूरत नहीं होती। इसके अलावा यह परजीवी से खुद को बचा सकता है, इसलिए इसे कीटनाशक की भी आवश्यकता नहीं पड़ती। आपको बता दें कि जो जानवर भांग का पौधा खाते हैं उन्हें हार्मोन सप्लीमेंट की जरूरत ही नहीं पड़ती। साथ ही सभी प्लास्टिक उत्पादों को भांग के साथ बनाया जा सकता है। भांग प्लास्टिक पर्यावरण के अनुकूल और पूरी तरह से बायोडिग्रेडेबल है। इसके अतिरिक्त घरों और इमारतों में थर्मल इंसुलेशन के लिए भी भांग का उपयोग किया जा सकता है। यह टिकाऊ, सस्ता और लचीला है। साथ ही भांग से बना साबुन या भांग से बनी कोई भी चीज पानी को दूषित नहीं करते, इसलिए वे पूरी तरह से पर्यावरण के अनुकूल है।
तो आइए मिलकर सरकार का समर्थन करें ताकि हिमाचल में भांग की खेती को अनुमति मिल सके। यहाँ आपको बता दें कि हमारे पड़ोसी राज्य उत्तराखंड में भी भांग की खेती को उत्तराखंड सरकार अनुमति दे चुकी है और यहाँ पिछले कुछ वर्षों से भांग की खेती पुरजोर तरीके से हो रही है। हिमाचल के लिए भी भांग की खेती यहाँ के लोगों के लिए वरदान साबित हो सकती है। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। एक और कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं smart mobile zone Dhalpur Kullu, smart लोगों की पहली पसंद। ऑप्टम फर्नीचर रिवालसर, फर्नीचर की विस्तृत range. Ritu Regency Sewag, family and luxury facility के साथ। विशाल वेंकट हॉल मंडी, पार्टी फर्नीचर और वेंकट हॉल की सुविधा। अशोका हॉस्पिटल नगवाई, आपके स्वास्थ्य का सच्चा साथी। कमरू घाटी हनी मंडी, पूरे भारत में शहद की होम डिलीवरी की सुविधा। Shinde sky dental and skin therapist, Sundernagar जिला मंडी। और Vision India फाउंडेशन, आओ मिलकर भारत को समृद्ध राष्ट्र बनाएं।